एक काफ़ी बच्चों को आ, ये कन्फ्यूज़न रहता है कि हमें प्रैक्टिस करने के लिए कितने मॉक टेस्ट देने चाहिए एक वीक के अंदर। तो देखो ये काफ़ी कुछ डिपेंड करता है कि तुम्हारा और एग्ज़ाम के बीच में भी कितना गैप है, कितना डिस्टेंस है। बट फिर भी जब हम एग्ज़ाम देते हैं, मॉक देने का मतलब क्या है कि जो रियल एग्ज़ाम होने वाला है उसकी हमें प्रैक्टिस करना, और वहाँ हम जो जो प्रेशर के अंदर गलतियाँ कर सकते हैं वो बाई चांस अगर हम पहले ही कर दें तो मेरे को दिमाग में एक फीडबैक चला जाएगा कि यार ये ये गलतियाँ मेरे से होती हैं। तो इस तरह के फीडबैक को लेना ताकि हम गलतियाँ मिनिमाइज़ कर कर पाएँ एग्जैक्ट एग्जैक्ट पेपर में, जब भी पेपर होगा, रियल पेपर जब होगा। ये एक एस्पेक्ट हो गया। अच्छा, जब हम एग्ज़ाम देंगे तो ऑफ कोर्स जो रियल एग्जामिनेशन होगा उस टाइम पे तो मेरे जिसे बोलते हैं ना फोकस बहुत ज़्यादा होगा पेपर के अंदर, और हम अपनी पूरी एनर्जी लगा के वो पेपर दे रहे होंगे। अब एनर्जी लगातार सस्टेन अगर तुम तीन घंटे तक लगाओगे तो ऑफकोर्स बॉडी हमारी थकती है, it takes a toll on on our जो भी बोलते हैं ब्रेन ऑफकोर्स। तो इसका जब हम मॉक कर रहे हैं तो मॉक का मतलब तो ये है कि रियल सर्कमस्टेंसेस भी वैसी होनी चाहिए, सॉरी मतलब उस मॉक में भी सर्कमस्टेंसेस वैसे होनी चाहिए जैसे रियल में हुआ है। इस बात का मतलब क्या है कि अगर मैं मॉक टेस्ट दे रहा हूँ तो वो हमारी कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए कि रिचुअल सा हो गया कि हमने ख़त्म कर दिया। उस टाइम पे भी मेरा फोकस उसी तरह का होना चाहिए, शार्प होना चाहिए जो एग्जाम एग्ज़ाम में होने वाला है। अब अगर उस तरह का फोकस हम लगाएंगे तो ऑफकोर्स हमारी बॉडी थकेगी। तो ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, इसका मतलब ये है कि मॉक हमें एक लिमिट के अंदर ही देना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि मैं डेली एक मॉक दे रहा हूँ तो क्या होगा कि चलो पहले दो तीन दिन तक तो, तो हमारा ब्रेन अटेंटिव रहेगा, उसके बाद उसका जो कॉन्सेंट्रेशन लेवल है वो कम होता चला जाएगा, फिर उसे एग्ज़ाम के टाइम पे कोई खास एक्साइटमेंट होगा ही नहीं। तो फिर वो जो रियल सिचुएशन आएगी जिसमें हमारा ब्रेन फास्ट काम करना चाहिए, कैलकुलेशन फास्ट होनी चाहिए, एक एक्साइटमेंट होनी चाहिए, वो वाली चीज़ खत्म हो जाएगी, तो मॉक का ऐसा कोई मतलब बचेगा नहीं। तो मेरे से अगर तुम पूछोगे और अगर एग्ज़ाम में मान लिया एक डेढ़ महीना है या दो महीना है, तो वीक में हम दो महीना है तो वीक में हम एक टेस्ट दे सकते हैं, तीन घंटे का मेंस वाला, मैक्सिमम दो टेस्ट दे सकते हैं। और बिल्कुल जब लास्ट में दस पंद्रह दिन बचेगा तब हम ऑल्टरनेट डे टेस्ट दे सकते हैं या एवरी थर्ड डे टेस्ट दे सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं देना चाहिए। कुछ बंदे डेली देते हैं, एक बंदा तो ने बोला कि एक दिन में वो दो टेस्ट देता है। ऐसा बच्चा जो होगा कुछ दिन चलने के बाद उसका मार्क बिल्कुल स्टेगनेंट हो जाएगा और उसे समझ भी नहीं आएगा कि मेरा मार्क्स बढ़ क्यों नहीं रहा है, क्योंकि उसका बॉडी मतलब भले ही हमें रियलाइज़ ना हो बट अंदर से उसका ब्रेन एंड बॉडी पूरी तरह थक चुका होगा। तो वो वाली चीज़ आएगी ही नहीं ही नहीं एग्जामिनेशन में जो आनी चाहिए, वो जो अटेंटिवनेस है ब्रेन की वो आएगी ही नहीं। तो अति किसी भी चीज़ की बुरी होती है। मेरे हिसाब से हमें इसके अंदर बहुत ज़्यादा बैलेंस बना के चलने की ज़रूरत है। प्लस अगर मान लिया कोई बच्चा ये है कि उसका एक महीने के अंदर सिलेबस ख़त्म होने वाला है और जो भी उसकी कोचिंग में एग्जामिनेशन चल रहे होंगे चाहे वो वीकली चलाओ चाहे वो पंद्रह दिन में चलाओ, फिर वो ही दे। अपनी तरफ से टेस्ट बना के बीच बीच में ना दे अगर सिलेबस हमारा बचा हुआ है। एक बार सिलेबस कंप्लीट करने के बाद वी कैन गिव एग्जामिनेशन पूरे सिलेबस का, बट बीच बीच में क्या होगा कि वो कंप्लीट ट्रू फीडबैक तो होगी नहीं अगर मेरा पूरा सिलेबस ही कंप्लीट नहीं है। तो this is another aspect of this. I hope it will be useful for you. All the very best.